आक्टा शमाय छिलो जखन बला होतो अन्थोतो ए राज्य जारा थाकतेन तारा भवय पेतेन बंगे आश्चे बर्गी शुनले बंगे शाचेन बर्गी कोईलाज बिज़ोय बर्गी बीजेपी श्र्व भारो दिया नेता बीजेपी जरा शमोर्थो कोर्मी तारा बोलचेन त्राश शंचार होई छेना की शा शोकेर और थात ए राज्य शा शोकेर आज के आमादे टाफ टॉक में रितो ब्रतो थे आमादे स्थिति किया है और आप क्यों बिंगल चुन लिया है देखे ये तो पार्टी के ने मुझे जवाबदारी दी है मेरा सवाग्य की बंगाल जिसे राज्य में जहां भारती जन्ता पार्टी साधरन तया थोड़ी से संग्टनात्मक दिश्टी से कमजोर दी और वहां मुझे काम करने का मुखा मिला और मुझे कहते हैं बहुत गर्व है कि पिछले साड़े तीन साल में भारती जन्ता पार्टी ने ग्रास रूट लेपल पर काफी अच्छा काम किया है और इसलिए अब हम यह कह सकते हैं कि कभी हम पार्टीयों के सीरियल में चोथे नंबर पर थे आज हम चर्चा में आगे हैं कि हम टीम सी के बाद अगर कोई बड़ा दल है तो वह भारती जन्ता पार्टी है तो यह मोधी जी का नेतरत वे और हमारे कारी करताओं का ग्रास रूट लेपल पर काम है बांगला एकन प्रुश्णों एक्ट आई शौरू भारतियों खेत्र की होए न यहां पे जो है लोकसव निर्वाज उन में हम लोका तो 42 सीट्स है यहां पे आप थोड़ा बात ही है आभी तक दो से तीन नहीं हुगा आपका उमीद इस तरह आपका उमीद क्या है देखिए अगर आप पूरे देश में राजनेतिक परिस्तिती देखेंगे अगर भारती जन्ता पार्टी का प्रगती भी देखेंगे आप तो कभी हम दो सांसत थे कभी सोच भी ने सकते थे उस वक्त कि हमारी सरकार बनेगी और मोदी जी प्रदान मंत्री बन जाएंगे तो अब जो परिस्तितितियां बनी हैं देश के अंदर वो एक दम मोदी जी नेता हैं और उ दिखाई देते हैं और एक तरफ मोदी जी लोग चाहते हैं देश मजबूत हातों में जाएं और मोदी जी का नेतरतों बहुत मजबूत नेतरतों है बड़ा शक्तिशाली नेतरतों है और देश ही नहीं दुनिया में उनके नेतरतों की एक धाक है कोई भी वेक्ति अगर वो सरकार हो या मजबूर सरकार हो तो कोई भी हो अगर आपको भी अगर वोट डालने जाना पड़ा तो आप भी गोंगे ने नहीं मजबूत नेत्रतु चाहिए मजबूत सरकार चाहिए तो मोदी जी के नेत्रतु के कारण हर छेतर में काम भी बड़ा है हमारा भारती जनता पार् लोग से भाद एक हम पहुंशते पहुंशते चालीज प्रतिश्य दो वोट के हग्दार हो जाएगा उपस्तेत भाई बॉन और बंदुदेर आभार खूप खूप अभिनांदन और भालो बासा एदिके तो विशाल जोन समुद्रों के देखे आमार रुदयो मन आनन्दे बोलते चाहे आमार सोनार बांगला आमी तोमाई भालो बासी एदिके आमा शुबाई एसे चे सोनार भारोत के बानानोर जोन्ने ठीक साला तोहरी के रे जे भावे बांगल जाना जाए दुरगा पुजो रोषगुल्लो संदेश धाक शांखेर जोने शेरकों बांगली मानुस जाना जाए प्रभुद्धो मानुसिक्ता और मधूर साहिटेर जोने आमी आपनार सोबाय के खुब खुब भालो बासे देखिया अब मुदी जी का जो बात आपने बोला है जो और कोई नहीं है बिंगल में भी मौमता जी मौमता बंदुपाद्ध है इतना पॉपुलर सी एम हे तृड़ हिं तो नहीं है इसमें तो इसमें तो जहां इन्डिया में हो रहा है वो बिंगल में मौमता जी को चोड़के है और कोई किसी और अभी तός कोई नहीं है किम्ता जी बंगाल के अन्टर जो नहीं है वह बाएक्सिडेंट लोग CPM से तंग आ चुके थे और कोई अल्टरनेट था नहीं लोगों ने ममताजी को इस आशा और विश्वास के साथ जवाबदारी सोची बंगाल की कि शायद हमें अच्छी सरकार मिलेगी शायद अरह जकता समाप्त हो जाएगी शायद बृष्टाचार समाप्त हो जाएग है पश्चिम बंगाल की जनता वा अपने आपको ठगावा महसूस करती है अब लोग कन लग गया रसे तो CPM की सरकारी अच्छी थे अब लोगों को महसूस होने लगा है कि हमने गल्ती की है क्योंकि ममताजी ने जिस तरीके से समाजिक तत्वों के हात में राजनिती की चावी देदी जो की सिंडिकेट चला रहे हैं फिर सिंडिक्रेट वार चालू हो गया बसुली के पेसे का जगड़ा हो रहा है अभी तक इन तीन वर्षों में 60 TMC के कारे करता हो कि हत्या TMC के कारे करता हो नहीं कर दी तीन साल के अं जगड़ानी जैसा की यहां पर है क्या कारण है उसका इसलिए के आइडियोलाजी नहीं है लूट ना तो आपस में लूट के पेसो की बंदरबाट में एक दूसरे के खिलाफ मडर हो रहे है तो इससे बड़ा उधरन क्या हो सकता है राजक पर ट्रिनूमल का अंदर में जो क समाप्त करना चाहते हैं हम इस प्रदेश में विकास चाहते हैं हम चाहते हैं कि देश के अंदर जिस प्रकार महिलाओं का शुशक्ति करन हो वैसा हम चाहते हैं कि देश के अन्य राज्यों में जिस प्रकार उद्योगी करण हुआ है, बेरोजगार नोजवानों को रोजगार दलवाने के लिए अलग अलग इंडस्ट्री डल रही है, आईटी कंपनी आ रही है, लोग मुझे तो कहते हैं आश्यर है कि बंगाल का नोजवान सारे देश मिल ज रही है, बंगाल का नोजवान पढ़ता है, यहां पर नोकरी कहीं पर भी चले जाए, आश्यर से लेकर कंद्या कुमारी तक आपको बंगाल का नोजवान मिल जाएगा, क्यों? अपने माबाप से दूर विचारा नोकरी कर रहा है, इसलिए कि यहां पर कोई इंवेस्मेंट करना चाहता हूँ, आज मैं ममता जी को चुनोदी देना चाहता हूँ, आपके चैनल के मादिया हम से, कि वो बताएंगी उनके मुख्यमंतरी बनने के बाद इस प्रदेश के इंदर किता इंवेस्मेंट आया है, को इंवेस्मेंट ही नहीं वालकि इंडिस्ट्री बंद होग है, डाक्टर शामा प्रसाइद मुखर जी को याद करके शुकार कर ले, पस्चिम मंगाल के नौजवानों के बागे को बदलने के लिए याद कर ले, और हम साट साल में जो पस्चिम मंगाल में गड़े पड़े हैं, उन गड़े भरने का काम हम करके देंगे आपको. मंगर BGBS में जो बेंगल मिन्स बिजनेस में जो हुआ है, वो तो सरकारी जो पत्र है उन में तो बिलियन, बिलियन, मिलियन डलर का बात है. मैं चुनोती देता हूँ, मैं आपके माध्य हम से TMC सरकार को ममताजी को चुनोती देता हूँ, कि उनके मुख्य मंतरी बनने के बाद इस प्रदेश के अंदर कितना इन्वेस्मेंट आया, एक श्वेत पत्र जारी करें, देखिए, वो हर साल बेंगल मिन्स बिजनेस, कुन स का सर्वेत करवाई है, मैं तो जहां जाता हूँ, मुझे बंगली नोजवान मिल जाता है, औरे आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, देखिए, हम अपनारे माबाब के पास मिलना जाना चाहते हैं, हमें विश्वा से, मोदी जी से बोली है कि हम आपर सरकार मनाएं, इंडर्स् अब ही तो बिमल गुरूम पहार में नहीं है, दर्जिलिंग में, आपका जो सिर्थ था, शियोर सिर्थ था, दर्जिलिंग अभी क्या होगा उनका? अच्छा होगा, जो भी वहां पर किया है, वो हम नहीं किया है, टीमसी ने तो वहां पर हत्याएं की है, टीमसी की सरकार न तो वहां पर बिमल गुरुम के कारिकरता कम से कम सो से ज़्यादा लोगों को भत्या है होगी वहां पर लापता है तो वहां लोगों में जबर्यस्त टीमसी के खिलाब गुस्सा है और निशेतर उसा अल्टरनेट की रूप है हमी यह हुआ अल्टरनेट से ज़्यादा लापता है